तो अगर आप देखते हैं बीएनबी के चार्ट को, तो बीएनबी के चार्ट पे क्या हो रहा है कि ऑल टाइम हाई के पास जाके बीएनबी कंसोलिडेट हो रहा है एक रेंज में। और जनरली अगर आप देखेंगे पास्ट एक साल में जब जब बीएनबी ने ऐसा किया है तो बीएनबी का प्राइस कॉन्स्टेंटली अप जाता गया। इसके पीछे का रीज़न है बीएनबी या फिर binance पे लॉन्च होते हुए लॉन्च पूल्स या लॉन्च पैड्स। लॉन्च पैड्स अब हमें देखने को नहीं मिलते हैं, लॉन्च पूल देखने को मिलते हैं। काफ़ी सारे अमेजिंग प्रोजेक्ट्स यहाँ पे लॉन्च हुए हैं, सारे हम नहीं खरीद सकते हैं, बट यहाँ पे binance लॉन्च पूल के एक ऐसे प्रोजेक्ट पे मेरा ध्यान जा रहा है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग लग रहा है, जिसके बारे में मैं आज मैं आपको एक वीडियो बना के दे रहा हूँ। ऑब्वियसली मैंने आपको कई बार बोला है कि सारे कॉइन्स तो हम बाई नहीं कर सकते एंड हो सकता है कुछ कॉइन्स हम बाई नहीं कर रहे वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाएँ, बट ऐसे टाइम पे ये होता है कि जहाँ आपकी रिसर्च स्ट्रॉन्ग बनती है वहीं पे आपका पैसा जाना भी बनता है, तभी आप उस चीज़ को लंबे समय में होल्ड कर पाते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक नया कॉइन जो भी रिसेंटली मार्केट में आया है, जो कि एक मॉड्यूलर ब्लॉकचेन है। ठीक है, यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे, कुछ स्टैट्स चेक करेंगे, यहाँ पे बात करेंगे टोकनॉमिक्स की, यूज़ केस की बात करेंगे कि यूज़ केस कैसे इनका अच्छा है, एयर ड्रॉप की हाइप की बात करेंगे कि कैसे एक एयर ड्रॉप रिलेटेड हाइप इसको काफ़ी ज़्यादा पंप कर सकती है, और चार्ट एनालिसिस करके बाइंग प्लान की बात करेंगे कि किस तरीके से आप बाइंग प्लान रख सकते हैं यहाँ पे अपना, और इस नए कॉइन में प्रॉफिट बना सकते हैं हंड्रेड टू थाउजेंड परसेंट भी नियर टू मिड टर्म में। बट जब आप प्रॉफिट बनाने की सोचते हैं तो cryptocurrency में लॉस होने के भी चांसेस रहते हैं, इसलिए जो भी आप पैसा लगाएं cryptocurrency में पूरी रिसर्च करके लगाएं, वही पैसा लगाएं जो आपके लिए एक इन्वेस्टमेंट हो। काफ़ी लोगों को मैंने देखा है एक गलती करते हुए कि वो ऐसा पैसा लगाते हैं मार्केट में जो उनको नियर टर्म में चाहिए होता है, और वो ये एक्सपेक्ट करते हैं कि मार्केट से ही बना के नियर टर्म में हम मार्केट से निकाल लेंगे। बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपके प्लान के तरीके से कुछ हो। तो जो पैसा, जो फंड आपकी फैमिली के लिए, आपकी हेल्थ के लिए, आपकी डेली लाइफ की नीड्स के लिए रिक्वायर्ड है, उसको क्रिप्टो में ना डालें। अपनी सेविंग का एक पार्ट आप क्रिप्टो में डालें एंड उससे आप काफ़ी अच्छा गेन बना सकते हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि किसी भी बुल रन में आके आप ओवर इन्वेस्ट करके एक ही बुल रन में मिलियनेयर बन जाएंगे, तो मैंने ऐसा होता देखा नहीं है। जिन लोगों को आपको जिन लोगों को आपने देखा है मिलियनेयर बनते हुए, दो से तीन साइकिल में मिलियनेयर बने हैं। cryptocurrency ओवरनाइट सक्सेस नहीं है, ओवरनाइट बर्बादी ज़रूर हो सकती है। ये सब चीज़ें मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अब धीरे धीरे नए लोग भी काफ़ी ज़्यादा मार्केट में आएंगे, तो इन सब चीज़ों को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को करिएगा लाइक, ताकि हमें मिलता रहे मोटिवेशनल सपोर्ट ऐसा ही डेली अपडेट आपको देने का। आज की वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे सिर्फ और सिर्फ वन थाउजेंड लाइक्स का, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ईजी है। अगर अभी तक आप TWITTER पर नहीं हो दोस्तों, TWITTER पर अकाउंट बना लो, नीचे दिए गए लिंक से कर लेना फॉलो, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मैं TWITTER पर डालता हूँ और अपने यूट्यूब पर नहीं डाल पाता हूँ, जो आपकी ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट जर्नी में आपके साथ काफ़-, काफ़ी ज़्यादा काम आ सकती है। और अभी तक अगर आप TELEGRAM पर नहीं जुड़े हो तो जो हमने बात करी कि ये मॉडुलर ब्लॉकचेन है, तो एक मॉडुलर ब्लॉकचेन का हमने बाइंग प्लान दिया था आपको अपने TELEGRAM चैनल पे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, एक नवंबर को, जो कि है सेलेस्टिया, दो डॉलर के आसपास हमने खरीदवाया था, वहाँ से वो लगभग लगभग बीस डॉलर चला गया था, जहाँ पे eight to nine hundred percent का गेन हमें देखने को मिला था। तो ऐसा ही एक और गेन आज के कॉइन में भी देखने को मिल सकता है। इसका बाइंग प्लान, इसकी एनालिसिस मैं आपको TELEGRAM पे भी दे सकता था, बट मैं चाहता था कि मैं इसे डिटेल में कवर करूँ, इसलिए मैं आपके लिए आज ये वीडियो लेके आया हूँ। तो आगे जाके और भी ऐसे बहुत सारे कॉइन्स आएंगे, हो सकता है मैं वीडियो ना बना पाऊँ, बट बाइंग स्ट्रैटेजी आपको मैं TELEGRAM पे ज़रूर दूंगा। TELEGRAM का एक ही चैनल है TBVOFFICIAL, लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में। किसी भी और फेक लिंक से ज्वाइन मत करिएगा, फेक चैनल ज्वाइन मत करिएगा, हाथ जोड़ के आपसे विनती है, वरना आपको कर दिया जाएगा स्कैम। आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं सागा की। अगर आप सागा की बात करोगे तो it is a modular blockchain just like Celestia, but इसके कुछ फीचर्स अलग हैं। कैसे फीचर अलग हैं मैं बताता हूँ आपको। उससे पहले कुछ स्टैट्स की बात कर लेते हैं जो मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। 530 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप है, बहुत ज़्यादा नहीं है, बट अगर 250 मिलियन पे मिले तो मज़ा आ जाएगा। बट यही सोच के कई लोगों ने सेलेस्टिया मिस किया था स्टार्टिंग में, इनफैक्ट मैंने भी मिस किया था, बट बाद में हमने उसे कैच कर लिया था तो डिसेंट गेन हमें बना था। बट यहाँ पे वैल्यूएशन को बहुत ज़्यादा कम होने से बेटर है कि हम एक एंट्री प्लान करके चले, ताकि कम वैल्यूएशन पे भी ले पाएँ और एक डिसेंट वैल्यूएशन पे भी यहाँ पे एंट्री हम प्लान कर पाएँ। अगर आप देखेंगे बेसिकली तो यहाँ पे सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे इसके बारे में और लगती है वो है इसका वेस्टिंग शेड्यूल, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है अगर आप एक इन्वेस्टर हो, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो अगस्त नाइन्थ को है एंड then उसके बाद सीधा 120 दिन बाद एक अनलॉक है और 212 दिन बाद एक अनलॉक है। तो इस तरीके के अनलॉक जब है मार्केट में तो मेरे हिसाब से अच्छा रहेगा, ज़्यादा सेलिंग प्रेशर यहाँ आएगा नहीं थ्रू इनिशियल इन्वेस्टर्स। अब बेसिकली ये कर क्या रहे हैं, ये बोल रहे हैं गेमिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है कि ब्लॉकचेन हो सकती है। बेसिकली यहाँ क्या होता है, जो गेम्स होती हैं हर गेम का अलग अलग टोकनॉमिक्स मॉडल है, हर गेम का अलग अलग एनएफटी मॉडल है। तो आगे जाके जो गेम्स हैं वो बेसिकली यहाँ पे अपने चेनलेट लॉन्च कर सकते हैं, आ सकते हैं, इनकी ब्लॉकचेन को यूज़ कर सकते हैं थोड़ी बहुत फीस देके, और अपना गेमिंग ब्लॉकचेन, खुद का गेमिंग ब्लॉकचेन यहाँ पे लॉन्च कर सकते हैं यूजिंग सागा, जिसको हम बोलेंगे चेनलेट, या फिर बोल सकते हैं सबनेट, जैसे कि टाओ में हमने एक बार एक्सप्लेन आपको किया था। सो यहाँ पे सागा का काफ़ी अच्छा फ्यूचर हो सकता है। क्यों हो सकता है बता देता हूँ। इन्होंने ये बोला कि हम ऐसा कर देंगे, ऐसा हम करते हैं, ऐसा हो जाएगा, ऐसा आप बना सकते हो। जैसे मैंने आपको कई बार एग्जांपल दिया है कि कोई भी ब्लॉकचेन आ रही है, वो बोल रही है कि I am better than Solana, I am faster than Ethereum, तो वो चीज़ जो है दोस्त वो डिसाइड होगी तब जब लोग उसे यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं इनके चेन लेट्स की, तो यहाँ पे ऑलरेडी एक दिन के अंदर 70 चेन लेट्स ऐड हो गए हैं। अगर आप देखोगे तो काफ़ी सारे चेन लेट्स यहाँ पे आ चुके हैं, जिसमें से आपको इलेक्ट्रिक शीप भी दिखेगा अल्टीवर्स का, यानी कि अल्टीवर्स ने भी इनके साथ पार्टनरशिप कर लिया, which is a big big thing. आने वाले टाइम में जितने भी गेमिंग प्रोजेक्ट्स हैं, हो सकता है मोस्ट ऑफ गेमिंग प्रोजेक्ट्स यहाँ आए। और देखोगे एक चीज़ अगर आप, तो पहले ना सेलेस्टिया में हाइप बनी स्टेकिंग की, तो अब मैं इस पर पहले से ही क्यों ध्यान दे रहा हूँ, जब सेलेस्टिया पे हाइप बनी स्टेकिंग की तब तक सेलेस्टिया ऑलरेडी फिफ्टीन डॉलर से अबव जा चुका था, मल्टीपल एक्स का गेन वहाँ मिस हो चुका था। लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छा पर्सपेक्टिव था उसको स्टेक करना कि सेलेस्टिया पे इकोसिस्टम पे जो भी कॉइन्स आएंगे एयर ड्रॉप मिलेगा, एंड वो आने वाले टाइम में अभी हाइप दोबारा देखने को मिलेगी। बट यहाँ पे अभी तक सागा इकोसिस्टम में कोई भी एयर ड्रॉप नहीं आया, तो काफ़ी सारे लोग अपना सागा स्टेक कर रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ सत्तर मेन लेट्स आ चुके हैं, चेन लेट्स आ चुके हैं, एंड यहाँ पे और भी ज़्यादा चेन लेट्स आ सकते हैं, तो उनमें से कई चेन लेट्स यहाँ पे आपको सागा स्टेक करने पे एयर ड्रॉप देंगे। अब देखो दोनों चॉइस आपकी हैं, आप स्टेक करना चाहते हो नहीं करना चाहते हो। My personal choice is that I am staking some quantity, very very small quantity, और मैं इसको लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव से खरीद रहा हूँ, शॉर्ट टर्म ट्रेड के लिए नहीं खरीद रहा हूँ। मेरा होल सोल गोल है ये है कि मैं इसको लूँ, स्टेक करूँ और इसके अगेंस्ट में कुछ एयर ड्रॉप्स मुझे मिले, जिसमें से अगर एक भी एक अच्छा प्रोजेक्ट हुआ तो जहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ हंड्रेड टू थाउजेंड परसेंट गेन, हो सकता है ये हंड्रेड एक्स गेन भी बन के निकला है लॉन्ग टर्म में, राइट। क्योंकि मैंने, अ, मैंने फॉर एग्जांपल ज़्यादा तो नहीं बोलते, अ, मैं बोलता हूँ बीस सागा टोकन्स अगर मैंने स्टेक किए, which, which cost me around hundred dollar in today's date, ठीक है, आने वाले टाइम में ऊपर नीचे हो सकता है। बट यहाँ पे अगर मैंने हंड्रेड डॉलर का स्टेकिंग किया और मुझे उसके अगेंस्ट में हंड्रेड डॉलर का एक कॉइन मिल गया जो मैंने होल्ड कर लिया, जो टेन एक्स हो गया, तो सागा भी कुछ रिटर्न देगा, ये भी कुछ रिटर्न देगा। तो सौ डॉलर के ऊपर मैं दो तीन हज़ार डॉलर अगर कमा लेता हूँ तो thirty to forty X return ऐस इस तरीके से मैं एक्सपेक्ट करता हूँ यहाँ से सागा से। बाकी जिस हिसाब से हमने देखा, जिस हिसाब से इनको यहाँ पे ट्रैक्शन मिली है, this can be very very big. देखो गेमिंग का अभी तक हाइप आया नहीं है, पिछली बार आया था सितंबर अक्टूबर दो हज़ार तेईस में। अब जब आएगा गेमिंग का हाइप तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा पंप गेमिंग में देखने को मिलेगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जेम्स जो है वो अंडर वैल्यूड हैं, गेमिंग में रियली यूज़ है cryptocurrency और एनएफटीज़ का, राइट। ये सारी बातें हमने डिस्कस कर ली सागा के बारे में। हमने आपको बता दिया कि मेरा गोल तो है स्टेकिंग करना। अब हर कोई तो स्टेक कर नहीं सकता अपना फंड, तो आप क्या गोल कर सकते हो, आप कैसे कर सकते हो, इस चीज़ को हम डिस्कस करते हैं। अगर हम चार्ट को डिस्कस करते हैं सागा की, तो ज़्यादा चार्ट को डिस्कस करने में कुछ है ही नहीं, नया चार्ट है भाई, ठीक है ना। तो नए चार्ट्स को डिस्कस आप इतनी जल्दी या फिर एनालाइज इतनी जल्दी नहीं कर सकते। अगर आप पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे एक अच्छे पैटर्न में मूव हो रहा है। अगर हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है, ठीक है, जो कि चांसेस हैं, क्योंकि फोर आवर टाइम फ्रेम में अगर देखता हूँ मैं ऑसिलेटर को, तो ऑसिलेटर बिल्कुल डाउन साइड एरिया से अभी निकला है बाहर फोर आवर टाइम फ्रेम में, ऑल्दो इसका कोई सिग्निफिकेंस है नहीं, ठीक है। सो अभी हम नहीं बोल सकते कि ये बुलिश है बेयरिश है, बट इस पर आप एक स्ट्रैटेजी ज़रूर लगा सकते हो अगर आपको इसका जो फंडामेंटल है वो स्ट्रॉन्ग लगता है। इस टाइप का आपको एक पैटर्न ब्रेक होता दिख सकता है। अल्टीमेट जो ब्रेकआउट होगा वो सेवन पॉइंट फोर डॉलर्स का होगा, उसके बाद आपको अच्छे खासे मूव्स देखने को यहाँ मिल सकते हैं। वन आवर टाइम फ्रेम में देखेंगे तो स्नाइपर एक इंडिकेशन दे रहा है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, बट अभी मैं यहाँ पे स्नाइपर को ट्रस्ट नहीं करूँगा बिकॉज ये नया प्रोजेक्ट है। एंड यहाँ पे जो चार्ट्स हम देखते हैं, लोगों की बहुत बड़ी गलतफहमी है कि आप एनालिसिस कर रहे हो and it is gonna be the same for years. आप अगर एनालिसिस कर रहे हो चार्ट्स की तो चार्ट्स तो चेंज भी हो सकते हैं ना दोस्त। यहाँ पे एक बुलिश सिग्नल तो आता है, बट अगर ये कंटिन्यू भी होता है तो मुझे वन आवर टाइम फ्रेम के स्ट्रेंथ पे इतना भरोसा नहीं है कि ये सेवन पॉइंट फोर तोड़वा देगा। Over a period of time अगर ये साइडवाइज चल के भी ऊपर जाता है तो एक अच्छी स्ट्रैटेजी यहाँ रहेगी। तो अभी हमने बात करी थी फाइव हंड्रेड मिलियन मार्केट कैप की, टू फिफ्टी मिलियन पे मुझे लगता है कि बहुत अच्छी डील होगी अगर मिल जाता है तो, और नहीं मिलता तो क्या हो सकता है। तो यहाँ पे आप पार्शियल एंट्री यूज़ कर सकते हो। पहले तो डिसाइड करो आपको स्टेक करना है होल्ड करना है। अगर आप स्टेकिंग नहीं कर सकते, अपना फंड फंसाना ही नहीं चाहते हो, तो आपके लिए और एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, हाइप आने से पहले खरीदो।
हाइप आने पे बेच दो, जैसे कि मैंने पाइथ पे किया था। पाइथ को मैंने स्टेक नहीं किया था, राइट? तो मैंने क्या किया था, जब वहाँ पे स्टेकिंग की हाइप बन रही थी, दुनिया स्टेक कर रही थी, हमने स्टेक नहीं किया था भाई, बट हमने वहाँ पे प्रॉफिट बुक करके प्रॉफिट होल्ड कर लिया। अब वो जो प्रॉफिट होल्ड है उसको आगे जाके मैं स्टेक कर सकता हूँ या फिर उसको ग्रोथ के बाद निकाल सकता हूँ। पिथ में हमने ऐसे ही किया था। अब यहाँ पे सागा पे तो मैं स्टेक कर रहा हूँ, अगर आपको नहीं करना तो आप क्या कर सकते हो, you can plan entry forty thirty forty, forty thirty thirty मैं बोलूँगा आपको प्लान करनी चाहिए। On the current price you can buy with forty percent. And यहाँ पे आप एक चीज़ देखोगे, अब यहाँ से fifty to forty percent dump जब आए, thirty to thirty five at least मैं बोलूँगा, थर्टी टू थर्टी फाइव अगर आप देखते हो करंट प्राइस से भी आपने अगर बाइंग करी after my watching videos, so यहाँ पे thirty to thirty five percent three point seven dollars पर ले जाएगा। चांसेस कम है, बट अगर मिल जाता है तो बहुत बढ़िया है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप चल सकते हो कि आपने दोनों साइड की विनिंग सिचुएशन बना ली है, ठीक है। चीज़ को स्टडी करना पहले बहुत ज़रूरी है, और ये फोर्टी थर्टी लगने के बाद भी मैं ये बोलूँगा दोस्त कि आपके हाथ में फंड रह जाता है for the worst case scenarios. So यहाँ पे सागा काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है in long run. Main hype रहने वाली है एयर ड्रॉप की। गेमिंग इकोसिस्टम में मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे सेवेंटी गेम्स, और जिसमें से काफ़ी गेम्स मैं भी बुलिश हूँ, वो भी यहाँ पे आके इनके टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रही हैं, यहाँ पे अपने चेन लेट्स यूज़ कर रही हैं, चेन नेट लॉन्च कर रही हैं, और यहाँ पे आने वाले टाइम में और ज़्यादा ट्रैक्शन देखने को मिल सकती है। अगर एक दिन में सत्तर चेन नेट्स आ गए हैं तो आगे जाके बहुत ज़्यादा चेनलेट्स आ सकते हैं। सागा के चार्ट पे ध्यान दोगे तो ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है नहीं, टू बी वेरी ऑनेस्ट। नए चार्ट्स पे हम नहीं ज़्यादा मैं बोल सकता हूँ कि बुलिश हो सकते हैं, बट यहाँ पे मुझे टोकनॉमिक्स काफ़ी अच्छी लगती है। मुझे एक बात और बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है कि यहाँ पे मार्केट कैप फिर भी फेवरेबल है अगर आप बुल रन के हिसाब से देखोगे तो, राइट। सो इस चीज़ को ध्यान रखते हुए सागा पे थोड़ी सी रिसर्च आप कर सकते हो। If you don't want to stake, buy it. जब स्टेकिंग की हाइप बनेगी तो अपना फंड फ्री कर लेना, and if you want to stake it, this is a long term game. आपको ये नहीं सोचना है कि आज स्टेक करोगे और परसों एयर ड्रॉप मिल जाएगा। तो थोड़ा सा रिसर्च करें, थोड़ा सा ध्यान दें। और मुझे out of all these projects, जो इतने सारे प्रोजेक्ट्स आए रिसेंटली जो मैंने स्किप किए हैं, सागा को मैं स्किप नहीं कर रहा हूँ। I already hold up bag around this price only, ठीक है। So somewhat around this price मेरा बैग है, हो सकता है पाँच दस डॉलर ऊपर नीचे होगा, बट कोई दिक्कत नहीं है। मेरा गोल होलसोल यही है कि स्टेकिंग करना है, ठीक है। और मैंने भी यहाँ पे फिफ्टी परसेंट एंट्री ली थी, ठीक है। फिफ्टी परसेंट मैं रख रहा हूँ हाथ में, अगर forty to fifty percent dump या थर्टी फाइव परसेंट डंप भी मुझे मिला तो मैं एवरेज करूँगा, नहीं मिलेगा तो उस कॉइन को, उस फंड को आगे मैं मूव ऑन कर दूंगा। तो सागा पे पूरा ध्यान दे सकते हो। This is one of the new coins that can perform like Celestia, ठीक है। बट अभी चार्ट पे मैं आपको ज़्यादा क्लियरिटी नहीं दे सकता हूँ, इसके आने वाले टाइम में मैं और क्लियरिटी दूंगा इसके चार्ट पे आपको, जो बड़े टाइम फ्रेम्स पे हमें और चीज़ें होती दिखेंगी तब मज़ा आएगा सेलेस्टिया में काम, तब मज़ा आएगा सागा में काम करने में। और सागा को आप अपनी वॉच लिस्ट में ज़रूर रख सकते हो, even if you are not buying. This is a true gem. Gaming का नैरेटिव आ जाता है, मॉडल और BLOCKCHAIN का नैरेटिव आ जाता है। So this is gonna be great in long to mid term. तो मिलते हैं दोबारा नई वीडियो, नए कंटेंट और नई अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ के साथ ब्लॉग व्लॉग पे। चैनल से जुड़े रहिएगा। मुझे पता है कि अभी मार्केट आपको बोर कर रही है, बट जब मार्केट एक्साइटिंग हो जाती है तो तब पैसा उन्हीं लोगों का बनता है जो बोरिंग मार्केट में काम कर रहे थे। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। मिलते हैं दोबारा, सी you again. Telegram पर ज़रूर जुड़िएगा, नीचे दिए गए लिंक से TWITTER पे फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले टाइम में जितने भी ब्रेकआउट्स मुझे दिखेंगे उसमें से कुछ ब्रेकआउट्स मैं आपको TWITTER पे देने वाला हूँ। मिलते हैं दोबारा, सी you again.